आज हम ओपराल एल टेबलेट के बारे में बात करने वाले हैं ओपराल एल टेबलेट क्या है इसको किस किस कामों में यूज किया जाता है इसके डोजेज एब हम इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करेंगे नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर प्रकाई शाक के और आप द बाइब सकते तक प्रस्ट्राइब में। निकलने वाले हैं जब कोई निकल को रेने निकलेगा तो प्रेगनसी और प्रेगनसी का चत्रा अपने जाता है ताकि अंचा ही प्रेगनेंसी से बचा जा सके चलिए सबसे पहले इसके यूजर के बारे में बात करें तो इस टैबलट को इस संबंद बनाने में हस्तिश्चेप नहीं करती है जिन महलाओं को period 2-5 दिन बाद आता है ये 2-5 दिन पहले आ जाता तो वह महलाओं भी इस टैबलेट का यूज कर सकती है जिन महलाओं को पेट में भूछ ज़ादा दर्द रहता है period के समय या कमर में भूछ ज़ादा यह टैबलेट प्रेग्नेंसी से सुरक्षा नहीं देती वलकि जिन मैलाओं के ऑर्मन डिस बैलेंस हो जाते हैं उसको भी बैलेंस करने में मदद करती है जो मैलाओं चाहती है कि मेरे पिरियड दो-पाइट दिन लेट आए तो मैलाओं भी इस टैबलेट का यूज़ कर सकती है वे इसका doses में बताँगो कि किस तरह से आपको दिन बढ़ाने के लिए इस टैबलेट का यूज करना है कोई डॉक्टर इसको ovarian system में भी इसका यूज करते हैं दूसरे दिन आप रोज एक टैबलेट ले सकती है तो इस तरह से आप इस टैबलेट का यूज कर सकती है चली इसके side effect के बारे में और बात कर लेते हैं इस tablet के side effect क्या है या आपको नूजिया vomiting की सकात हो सकती है, सर में दर्द की problem हो सकती है, चकर की problem हो सकती है, घबराट की problem हो सकती है तो इस तरह के side effect दे कर सकते हैं यदि आपको diabetes की problem है, kidney से संबंदित कोई problem है, heart से संबंदित कोई problem है, liver से संबंदित कोई problem है और यदि आप 35 साल से ज़्यादा ओमर है आपकी तो इस टेबलेट का यूज़ ना करें और अगर आप यूज़ करती हैं तो अपने डॉक्टर से कंसर्ट जरूर कर लें इसे भी बिना डॉक्टर की एडवाज से तो किसी भी तरह की मेडेसिन का यूज़ नहीं करना चाहिए यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि इस ओवराल एल टेबलेट के बारे में लोगों को जानकारी मिल सके और कमेंट्स करें और यदि आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो आप कालमी 4 अप डाउनलोड करके मुझसे बात कर सकते हैं आपका दिन मंगल में हो आप सदा घुष रहें सदा स्विष रहें झाल झाल झाल